फिदेश भेजने के नाम पर भोले भाले युवक को ब्रहमित कर लूटने वाले दो ठग लगे करनार प्रिस के हत्ते आज करनाल के एस पी सुरेंद्र भोरिया द्वारा एक प्रेस कॉंफरेंस आयोजित कर पत्रकारों के माध्यम से अपील करते हुए बताया की आज यूआ पीडी में USA वा कैनेड़ा जाने का क्रेस है और इसी का फाइदा उठाते हुए कुछ ठक तरह के एजेंट बहार रोजगार देकर वो नौकरी दिलवा कर सेटर करवाने का लालच देकर 15-20 लाग ठक देते मैं जरूर आपके माध्यम से एक अपील भी करना चाहूंगा कि आप सबी जानते हो कि आजकल जो खासकर यूथ है उसमें बहुत क्रेस है USA और कैनेड़ा जाने का उनका मेन मुद्दा है कि हमां रोजगार मिल जाएगा और हम पैसे कमाएंगे और पैसे वहां भी हम कमाएंगे और अपने घर पे भी भेजेंगे इस बात का फैदा उठाते हुए काफी गैंग सक्रिये हैं हर्याना में भी जो इन भोले भाले या जो नए लड़के हैं उनका ठगी करके उनको लालच देके कि आपको हम USA में जो है वहां आपको सेटल करवा देंगे या नौफरी दिलवा देंगे उस तरह से तेरा से पंद लिए रष्ट की है एक का नाम महर सिंग यह संद का रहने वाला है और गोर्जंट सिंग यह जल्माना का रहने वाला है इसमें में में गुर्जंट सिंग है जिसने अब तक 25-30 लड़कों को यह illegal way में बाहर भेज चुका है तो यह ना केवल चीटिंग और फॉरजरी है यह immigration का भी ओफेंस है अभी जो इन्होंने बताया हमने सारी इन से पूश्टाच की कैसे इनका मोडसोपरेंडी क्या है तो यह सबसे पहले तो जो भी लड़के उनका पासपोर्ट बनवाते हैं उसके बाद जहां साउथ अमेरिका में एकवेडोर एक कंट्री है वहाँ वीजा ओन अराइवल है आप जब भी जाओगे वहाँ आपका वीजा लग जाएगा तो सबसे पहले यह फ्लाइट एकवेडोर की वहाँ उस कंट्री में इनको भेज देंगे उसके बाद वहाँ इनका एजेंट जो वहाँ लोकल इनका जिसको डॉंकर बोलते हैं इस पूरी प्रोसेस को यह डॉंकी करना बोलते हैं भी डॉंकी करके इनको युएस लेके जाना जो रूट है वह उत लोग है एकवेडोर के बाद पॉलंबिया, कॉलंबिया के बाद पैनामा, फिर कोस्टारिका, फिर निंगारागूए, फिर गोटेमाले और उसके बाद मेक्सीको ओर सेन फ्रसिस्को गाई बोल्डर है है वहाँ यह ब्रॉलीगल बडर क्रोस कर गाते है border cross कर आके फिर वहाँ जो camps है या जो foreign act में या जिस act में वो arrest करते हैं यह वहाँ इनको detain किया जाता है USA में तो अब पिछले कुछ दिनों में काफी सैंकडों की संख्या में लड़के deport हो रहे हैं और जो लड़के deport हो रहे हैं उनसे हम contact में हैं जो हमारे को जानकारी मिल रही है और उन सभी से हम इनका मोड़ से परेंडी पता कर रहे हैं और कौन-कौन agents बीच में involved हैं ऐसे काफी cases यहां भी धर्ज हुए हैं यह particular case का आपको बुलाने का मकसिद यही है कि जो हमारे युवा हैं उन तक यह संदेश जरूर जाए यदि किसी ने foreign country में जाना है तो जो authorized agents हैं Immigration Act के तहप जो registered है उनके थुरूई जाए और ऐसे agents illegal agents के जहांसे में ना केवल आपसे 15-20 लाग की ठगी कर रहे हैं साथ-साथ आपकी जान को भी खत्रा है इसलिए मैं बताना चाहरा हूं कि इसके अंदर जो ट्रैवल का प्लान है इनका या वो कई बार बीच में नदियां क्रॉस करनी है जंगलों में जाना है कोई medical aid नहीं है कोई खाने की गरेंटी नहीं है यदि कोई expire हो जाते है तो ऐसी भी केसी सामने आए कि उसको dead body भी recover नहीं होती वहीं ये छोड़ जाते है तो जो गई है अभी हमने तो उन लड़कों से बातचीत की है तो यह काफी एक सीरियस मुद्धा है तो मैं चाहूँगा कि आपके माद्यम से जो हमारे यूँआ हैं उन तक यह संदेश स्पष्ठ हो और यदि किसी ने जाना है तो अपना legal way में legal तरीके हैं जाने के और legal agents भी है उनके थूँ जाए जर्का काल वे ऐसे काई illegal जो किंद्र ऐसे खुले हूँ है जर्ष्ठ तो उन पर क्या कारवाई करते हैं जैसे बग्यार श्कैर के भी ऐसे लोग आपके बास आते हैं ऐसे बहुत चारे केंद्र हैं देखिए मैं इस पर्ष्ट करना चाहूँगा कि जो भी इस काम में इन्वाल्वें उनके खिलाफ सक्से सक्त कारवाई की जाएगी हम कंप्रेंश लेके वह अलग से केस दर्श करें रिकावरी अभी करनी है इनसे बिल्कुल माना है और कई भराने की बात यह है कि जो बच्चे जा रहे हैं उनको भी पता है इस बात का लेकिन फिर भी इस लालच में के हम वहां जाके अच्छा रोजगार पालेंगे या हमार करियर सेट हो जाएगा उस लालच में वह इनके भैकाव में आ रहे हैं यह एहर काओं का लड़का था जितेंदर नाम है 19 साल की इसकी एज थी उस लड़के को भेज़ा था जिसकी हमें कंपली वह अभी डीपोर्ट हो के आया मेक्सिकों से इसमें लोगों को भेज चुका है जिसमें रहे कुछ पंजाब के भी हैं तो जो हमारा जो लड़के बहर के हैं मित शवनोच दो लिख के भीजांगे जो लोकल के हैं जिसमें हम कर वाई कर सकते वह हम कर वाई करें तक ज संद में और जल्غमाना में उफिस झाल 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 झाल